नमस्कार मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय गौमाता। अभी हम हैं काइन हाउस में और मेरे साथ में हैं मांडलगढ़ विधानसभा के पूर्व एमएलए साहब विवेक जी धाकड़। बड़े भाई साहब ने लंपी के अंदर यहाँ अभी बीस हज़ार की दवाइयों का सहयोग किया है। इसके लिए मैं भाई साहब का हृदय से धन्यवाद करता हूँ। भाई साहब आज आए, अपने हाथ से सेवा भी की और दवाइयाँ भी लेके आए। विवेक जी धाकड़ बड़े भैया मेडिसिन लेके आए और खुद सेवा दे रहे अपने हाथों से, मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे भैया का नाम है विवेक, वैसे भैया हैं, क्योंकि मैं इनके साथ मेरा अनुभव बहुत अच्छा रहा है। कोविड में भी इन्होंने काफ़ी काम किया और अभी लंपी के अंदर भी आप अपनी तरफ से सेवा देने के लिए आए हैं। आप कुछ कहना चाहेंगे?
इसमें तो मैं इतना ही कहूँगा कि ऊपर वाले का ही कहीं ना कहीं दिशा निर्देश है कि यहाँ आज संयोग से आना हुआ। अन्नकूट का त्यौहार है आज दीपावली का, और ऐसी मेरी इच्छा थी कि कहीं ना कहीं गौवंश पे जो आपदा आ रही है, कहीं ना कहीं गौशाला में चला जाए। और मैंने सुबह हमारे यहाँ पार्षद मोहिनी माली हैं, उनको फ़ोन करा, क्योंकि ये काफ़ी टाइम से यहाँ काइन हाउस में आ रहे थे, और उनके बेटर हाफ सागर ने बताया कि हम यहाँ ऐसे जा रहे हैं और वहाँ दवाइयों की बात चल रही है कि दवाइयाँ ले जानी है, क्योंकि अब ये थोड़ा अंतिम दौर में चल रहा है और अब विशेष केयर की ज़रूरत है और उसमें दवाइयों की ज़रूरत है। तो डॉक्टर साहब ने जो दवाई लिखी है, हमारे साथ डॉक्टर साहब और ये वेटरनरी का जो स्टाफ खड़ा हुआ है, ये काफ़ी टाइम से सेवा कर रहे हैं। इन्होंने जो जो कहा, मैं तो संयोग से आज यहाँ आना हुआ और एक आत्मिक खुशी हुई कि कहीं ना कहीं इस गौ माता के लिए बात हो रही है, उसमें कहीं ना कहीं एक छोटा सा अंशदान, एक छोटा सा कदम इस विवेक सुषमा कन्हैयालाल धाकड़ द्वारा भी किया गया है। बहुत बहुत धन्यवाद। साथ में जो अजय हैं, इससे पहले हम कोरोना में मिले थे और सेंट्रल जेल हमने, हम उस टाइम पे मैंने कोरोना में किट्स और जो बांटे थे पूरे डिस्ट्रिक्ट में, उस टाइम पे उससे मुलाकात हुई थी।
बिल्कुल भैया, हाँ,
और सहयोग, सही, सहयोग देखिए कि आज पुनः वापस ऐसी जगह आपदा के समय में मिल रहा है।
उसके बाद अभी मिले।
और मैंने इसको यही कहा था कि आज भी वायरस के उसमें ही मिल रहा है अपन।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, उस वक्त इंसानों पे वायरस आया था, अभी गौ माता के ऊपर आया तो आप आए हो भैया, बहुत अच्छी बात है।
तो यहाँ
और भैया जैसे आगे आए हैं, बाकी नेताओं को भी और बाकी जनप्रतिनिधियों को भी आगे आना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये गो गौ सेवा जो है वो एक दिन का काम नहीं है, वो रूटीन चीज़ है, हमारी दिनचर्या में होना चाहिए कि हम सनातनी गौ सेवा रेगुलर करें। ऐसा नहीं कि यार अभी तो लंपी है, चलो ठीक है अभी कर देते हैं, बाद में देखा जाएगा, नहीं, ये रेगुलर चलने वाली चीज़ है। सब लोगों को थोड़ा आगे आना चाहिए और अपने हिसाब से सहयोग देना चाहिए।
आज अन्नकूट के हिसाब से यहाँ पर आना हुआ और कल मेरा विचार है कि कहीं ना कहीं ऐसा कहीं भाई दूज मनाई जाए जहाँ कहीं ना कहीं वो आ, उनके प्रेम से या उनके सहयोग से वंचित हैं, तो प्रयास करूँगा। कल का थोड़ा सरप्राइज़ रखते हैं और यहाँ पर जो सेवाएं दे रहे हैं और जो सहयोग कर रहे हैं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष, उन सबको बहुत बहुत दिल से आभार, धन्यवाद। शुभ दीपावली, धन्यवाद, आभार, वंदे मातरम।
जय गोविंदा। जय।